अज़ को टॉपिक तांसा डिसकस के हुई दो वो टॉपिक का है लोको मोशन इन पेरा मिशियम सबखांगे में रिसूंत पेरा मिशियम जब को पाणी में रहंदर एक यूनिसेलिलर आर्गनीजम वो लोको मोशन चाजे जरिये कंदू आ है So what are the locomotory organs of पेरा मिशियम Answer In पेरा मिशियम लोको मोशन अकर्स बाय मूमेट आफ सीलिया सीलिया आर हेर लाइक एक्सेंशन आफ दे सर्फेस मेंब्रेन आफ पेरा मिशियम डियागराम के लिस हो This is the diagram showing पेरा मिशियम Here उन जी सर्फेस मेंब्रेन आ हे I उन जी मतां तहां के हेर लाइक एक्सेंशन नजर अची रहा है जेंखे चायो तो वने सीलिया अपेरा मिशियम मूज इन वाटर विद आफ सीलिया The body of a पेरा मिशियम is covered all over by a large number of short thread-like extensions of surface membrane called सीलिया The locomotion which takes place by beating of सीलिया is called सीलियरी movement उवा movement जेका सीलिया जी बीटिंग सां थीन दिया हे उनके सीलियरी locomotion भी चायो भी दो आ हे सीलियरी movement भी चायो भी दो आ हे पूरी स्लाइड के फोकस का जो तर जी असां जाए स्टूडन से स्क्रीन शॉट वटी सगन तरिया सुडन्स असां पहनी स्लाइड से पड़े हो से परामेशियम जा लोकोमोटरी आरगन सीलिया होंदा है How does परामेशियम मूव परामेशियम डस नाट मूव इन स्ट्रेट पाथ बिलकुल पांजी लोकोमोशन स्ट्रेट पाथ में नकंदुआ Rather than it takes a spiral path Spiral way में लोकोमोशन कंदुआए जिसो की है Here axis आये movement जी Direction of movement एकड़ी ताहां के axis नजर अची रहिया अंतान इसो परामेशियम परियों एक्सिज जेहना साइड तेया आंपो मूव करे एक्सिज जी इस साइड जे चीवियो आंपो वरी मूव करे पेरी साइड जे चीवियो तो इस बिलकुल जेका axis आज आज डारेक्शन आज मूमेंट के शोती करे बिलकुल साइड मूव न कंदुआ और एक्सिज जी का साइड जे चीवियो दुआ करे एक्सिज जी भी साइड जे लिवियो तो ही एक स्पायरल पाथ में लोको मोशन कन दुआ है सीलिया जे जरी उन्हे जला पेटेगांगेनुट इस नाएं। ATP, Adenosine, Triphosphate लिसुन तब परा मिशियम के सीलिया हूंदा के तरह हैं What is the number of सीलिया? There are about 10,000 to 20,000 सीलिया covering the whole body surface तब अंदाज़ जे मताबिक 10,000 का वी अजार सीलिया थी नाएं परा मिशियम जे surface membrane ते जे साहू लोको मोशन कंदु आए तब पूरी स्लेट के focus का जो तजी असन रासुना से ना जो भी screenshot का डी सागन परा मिशियम मूज लाइक पोट वित मैनी ओर्स एक बोट के हलान जलाए ब्लेड सीनान उनन ब्लेड के ओर्स टेवी दुआ परा मिशियम मूज लाइक बोट वित मैनी ओर्स वियर बोड़ी अफ परा मिशियम में लोकोमोशन कंदु आए मूमेंट कंदु आए तो उनन जी बोड़ी के बोट चेह वियो आए उनन जाते के सीलिया और के ओर्स चेह वियो आए रिसों तर ओर्स चाके चाहो थो वने वाट यू में बाइ और्स ही ताँ पिक्चर लिसों दिस इस पिक्चर शोइंग और्स बोट के प्रोपेल करनल आए और्स के यूज के वियो दुआ वाट इस अन और अन और इस लॉंग राड वित ब्राड ब्लेड एट वन एंट यूज़ फार प्रोपेलिंग और स्टियरिंग बोट तहीं का लॉंग राड आए और उन्हें जे हिठां हेकड़ो ब्लेड आए जेसां कहें भी बोट के प्रोपेल कब हुआ या उन्हें जी डारेक्शन के चेंज के वियो दुआ ये एक बोट आए एहने ते तांके और से नदर अची रहाएं आहने में और खे जेंड डारेक्शन में पानी के धिक्यों भी दो वाटर इस पुच्ट बेकवरड एंड बोट मूव फारवरड पानी के और जे जरीये पुच्ट धिक्यों भी दो आएं बोट अगते अगते opposite direction में move कंदी मी दिया है तर रिसो बिलकुल सेम वे में ही जे का पेरा मिशियम जी body आहे इननके यसी बोट थाचो आये ही जे के surface ते सीलिया आहे इननके यसी ओर थाचो आये हाने इननके सामू पढ़ो पेरा मिशियम moves like boat with many ores where the body of पेरा मिशियम is a boat and the सीलिया are the ores तानसो ही सीलिया सा पानी के backward direction में धिकी दो आई पान अगते मूव कंदो ताही है पेरा मिशियम जी जे का लोको मशना सीलिया दे जरिये चीन दिया and सीलिया स्ट्राइक्स the water like ores ता पूरी स्लाइट के फोकस का जो ताही है हिन स्लाइट जोपिया संटाइट स्ट्राइट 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 का डी सगन है करो ता अनिमेशन रिसो this is the animation showing rowing propelling a boat with the help of ores is known as rowing you move the water in one way with your ores and the boat moves the other way तान रिसो हे पानिया के हिन direction में धिके रहे वा और साँ आईट का boat उनने अपोजिट डारेक्शन में मूव करे रहे या बिलकुल इन्ही प्रिंसिपल थे piramishyum में बे lokomotion यही इन्ही रीट थीन दिया है is the piramishyum moves through the water it moves the water with its cilia in one way and its body moves the other way तान रिसो की है he piramishyum जी surface membrane आए आए उनने ते तां के सीलिया नजर अची रहे हैं है ते सीलिया के zoom के वे वा है तान रिसो ही यह direction of movement this is the direction of movement of piramishyum ते पानी के जें डारेक्शन में धिकीं दो हाने actually पानी के इन डारेक्शन में धिकीं दो push कंदो flashing movement तान रिसो ही जे का है fluid movement पानी के पहुचे जिकीं दो आए पान उनने जे अपोज़े डारेक्शन में मूव कंदो so this is how piramishyum uses its cilia like ores it hits the water in one way and the body of piramishyum moves the other way तो पूरी स्लाइट के फोकस कंदा dear students हाने सी piramishyum जे movement में एक ठोरी पड़ना से effective and recovery stroke theory the movement of cilia can be divided into effective forward stroke and recovery backward stroke now see here this is the one cilia showing the forward stroke cilia mhiklo yaha this is the one cilia mh at different phases 1 2 3 4 5 cilia mhiklo yaha thahi forward direction में stroke जे पाने के पोई ती क्यों वीं दो पेरा मिशम जी बोड़ी opposite direction में forward move कंदी जे में बैक्वर्ड श्रोक जे में सीलियम पाने और इनल पोजिएं ते जेलोली जेलोली वापस ने दो तही forward direction आ जे ये बैक्वर्ड बैक्वर्ड डारेक्शना recovery stroke, तो तहते power stroke शोग क्या विवा है, effective stroke शोग क्या विवा है, एही return stroke आजेंके तहा सा, backward stroke था चाहूं, तो actually हिक्डोई सीलियम, power stroke भी लगाईंदु आहे, एह वो सागोई सीलियम, backward stroke भी लगाईंदु आहे, the beat of each सीलियम has two phases, हिक्डोई सीलियम आहे, वो बिन phases में beat कंदु आहे, the one phase is a fast effective stroke and the second phase is slow recovery stroke, तहीं जो को fast effective stroke का यो पेरियों फेजा हिक्क सीलियम जे beat जो, आहे, जेको slow recovery stroke का ही second phase आहे, तहते पेरों सीलियम स्टेट थीं दो, सिदो थीं दो, position वठन दो, आहे, पो forward direction में जेको आहे, जेको आहे सो stroke लगाईं दो, पानी के opposite direction में पोईते दिखीं दो, आहे पेरा मिश्यम जी body अग्ते move का दिवीं दी, तो पूरे slide के focus का जो, जेह सुडेंट्स हिन जो भी, screenshot वठी सा घन, आप ते move था क्यों, तानी सो, ही पेरा मिश्यम, जेह का सीलियम जो, forward stroke आ, जेंके असा, effective stroke था चाहूं, power stroke, तहीते पेरों, जेको, सीलियम आँवा straight थीं दो, slightly उनमें कार्वीं दो, it becomes slightly curved, and strikes the water like an oar, and pushes the water in backward direction, and its body moves in forward direction, तहिए जें direction में, जें direction में मिसालतो है, ही इकड़ो, swimmer swimming करे रहा, तो पानी के पोईटे दिखीए दो, हने, frontal kraal में, जेन ही इकड़ो, swimmer आ, ऊँपावर स्ट्रोक लगाईँ दो, या, forward stroke, तो पानी के पोईटे दिखीए दो, energy body, अगते move कन दी, तानसो ही जग को effective stroke आए नक एक्स्प्लेंड के विवा हिते effective stroke forward stroke during effective stroke the cilium extends straight up हिते नोट कनदा ते cilium ही है सिदो थी विदो straight थी विदो ए उनमे एक लो minor कर विदो so the cilium extends straight up becomes slightly curved and rigid and beats against the water thus bringing the body forward and sending the water backward बलकुल सागे नमूने ही जग को cilium जग को effective stroke लगाई दो आ तो एक swimmer swimming जी दोरान जने frontal crawl कन दो आ तो हूँ भी जने power stroke में पानी के पोचे दिखी दो में दो तो उनना जी body अक्ते मूब कन दी मीदी हिते एक लो animation रसंदा तक कि यह एक ली frontal crawl जी थी थे swimmer जी note क्यों he swimmer swimming करे रह वा he उनना जो forward stroke का power stroke का पानी के पानी आर्म साँ पोचे दिखी दो थो वनी आयनना जी body जी का अक्ते मूब थी करें ने के जब आ frontal crawl आयनने सो बिलकुल से में में भी पेरा mission जनने forward stroke लगाई दो पानी के backward पुश का दो आयनने जी body अक्ते मीं दी आयन पुर सो recovery stroke में the cilium brings back to its original position slowly slowly वो वापसी दो so during recovery stroke recovery stroke is also called backward stroke during recovery stroke the cilium comes back to the original position and remember the recovery stroke is also called return stroke तो पूरी स्लाइट के फोकस कनदा तर ये सुरेंट से असा effective stroke and recovery stroke थोरी पड़ी से पेरा मेशियम जी movement या लोको मोशन जी हावाले सां हाने असा के ब्यार टर्म्स पढणा पानदा पेरा मेशियम जी लोको मोशन में एक synchronous rhythm और यो metachronous rhythm what do you mean by synchronous and metachronous rhythm there are about 10,000 to 20,000 cilia covering the whole body surface cilia of transverse row move at the same time it is called synchronous rhythm हिने के सां diagram ते explain कनदा से the transverse row चाके चायो थो बने what do you mean by transverse row एकिया सीलिया हिकाई टाइम ते गड़ बीट था कन इने के चाहिए दो आए सिन के रोनस rhythm जने ते सां longitudinal row जी गाल के हूँ whereas the cilia of longitudinal row move one after an other means they do not beat at the same time but they beat one after another and it is called metachronous rhythm तो जने longitudinal row जा सीलिया बीट कन दा सबही गड़ बीट न कन दा same time ते beat न कन दा हेका काँ पो बीट कन दो जने कैसी चाहूं था metachronous rhythm तो जने बीनी rhythm के सां diagram ते शो कन दा सी पढ़न दा सी now this is the diagram showing the cilia and rows of cilia ही जे का anterior end खाँ posterior end ते हाँ जी जे का cilia जी रो आ बीट कैसी चंदाँ ने केसी चंदाँ झी जॉँँटरिनल रो now from anterior to posterior this is the longitudinal row of cilia this is the longitudinal means from head to tail or from anterior to posterior this is the longitudinal row of cilia, ती cilia जी कता के longitudinal row नदर अची रहिया, now this is the longitudinal row of cilia, रिसो ही longitudinal row, anterior end का, posterior end ते, ठीका, मत थां केडी एंडा, anterior end, हेठां केडी एंडा, posterior end, तहां नही ते का longitudinal row ती cilia एं, पे रो हेकुसी लियां बीट तो करे, बेओ बीट तो करे, पोट रहों, पोचो तो, तो जी एन appearance, this is called metacronus wave or metacronus rhythm, now read here, वेरेस, the cilia of longitudinal row, move one after another, it is called metacronus rhythm, ताने सो, anterior side का, पोस्टियो साटता ही, ही एक longitudinal row आ, कें जी, cilia जी, ते में cilia गदी बीट ने था कर, परहेक बेखां, पोई बीट था कर, when the movement of cilia produced the appearance of traveling wave, it is called metacronus wave, तर इसो हिते, cilia हेक, wave-like appearance नही रहे, ने किसी चाहूं था, metacronus wave, या metacronus rhythm, हान हिते रिसो dear students, ही जी का line कट करे रहिया, across वजी रहिया, या हे transverse row, हे डा है, ही सी लिया जी केडी रोती ने, transverse row, now this is the transverse row, transverse row, the transverse means across, a line that cuts across two or more parallel lines, तो ही जी के बाल आई जी रहिया, हिकडी पाइन कट करे रहिया, सायन के चाहूं था, transverse row, हेन जा सी लिया गड़ बीट कनाई, the cilia of the transverse row, move at the same time, it is called synchronous rhythm, पुरी स्ट्रेट के focus कर जो, तो ये सुड़न्स हीना जी भी, screenshot के, कडी सगन, तो ये सुड़न्स असा लास्ट में पड़े हो से, तब पेरा मिश्यम जी, जेका longitudinal row रों दिया सी लिया जी, उनमें सी लिया गड़ बीट कनाई, हेका खांपो यो बीट कन्दुआ ने के चबवा, मेटा करोना से रिद्म, जेने जेका transverse row थी लिया सी लिया जी, उनमें सब जा सी लिया गड़ बीट कनाई, उनमें के चबवा, सिन करोना से रिदम, Thank you dear students, wishing you all of the best.